हेलो ऑल, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से बहुत स्वागत है आप लोगों का EduTap के यूट्यूब चैनल पर। In this video we are going to discuss whether the examination for the post of administrative officer at ICAR Research Institute is online और offline, because it is very important to know the mode of the examination, क्योंकि इसके हिसाब से हम कई बार तैयारी करते हैं। देखिए, अगर हम बात करें एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के एग्जामिनेशन की, तो ये एग्जाम कंडक्ट करवा रहा है agriculture scientist recruitment board ASRB, ठीक है। और ये एग्जामिनेशन आपका तीन स्टेजेस में होगा। जो तीन स्टेजेस हैं इसमें सबसे पहली स्टेज होगी आपकी Tier 1 लेवल, ठीक है। और Tier 1 लेवल का जो एग्जाम है वो 3 अक्टूबर 2021 को कंडक्ट करवाया जा रहा है। जो नेक्स्ट लेवल है वो है Tier 2 लेवल, और उससे नेक्स्ट जो लेवल है वो है Tier 3 लेवल, जिसको हम इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट बोलेंगे। Tier 2 एंड Tier 3 की जो डेट्स है वो अभी नोटिफाई नहीं करी गई हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि what is the mode of the examination, क्या वो मोड ऑनलाइन है, क्या वो मोड ऑफलाइन है, तो कौन से स्टेज पे कौन सा मोड होगा एग्जामिनेशन का, ये हम क्लियर करेंगे इस पूरी वीडियो में, ठीक है। Before going further into the video, मैं आपको बताना चाहूंगा कि EduTap ने आप लोगों के लिए एक डेडिकेटेड कोर्स लॉन्च किया है फॉर ICAR AO exam, ठीक है। ये कोर्स दो फॉर्मेट में है। पहला है Gold Package, जहां पर आपको Tier 1 एंड Tier 2 के लिए पूरा कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है, and second package is silver package, जहां पर आपको Tier 1 के लिए पूरा कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर आप EARLY15 coupon को, Coupon Code यूज करते हैं तो आप इसमें 15% ऑफ ले सकते हैं। तो जल्दी से जल्दी आप इसमें एनरोल करिए। और एक और बात आप लोगों को मैं बता दूं कि इस कोर्स का जो 5 डे फ्री स्टार्टर पैक है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप उस लिंक पे जाकर 5 डेज फ्री स्टार्टर पैक देख सकते हैं और उसके हिसाब से अपना डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि हमारा Mode Of the Examination क्या है। अगर हम Tier 1 लेवल की बात करें तो Tier 1 लेवल जो है वो आपका ऑनलाइन ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन है, ठीक है। तो Tier 1 के लेवल के लिए आपको क्लियर माइंडसेट तैयार करना है कि आपका जो एग्जामिनेशन होने वाला है ये ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, ठीक है। तो जो Mode Of the Examination है for the Tier 1 level वो आपका क्या है, ऑनलाइन एग्जामिनेशन। तो यहाँ पर आपका पेपर पेन टेस्ट नहीं होगा। जैसे हम देखें ऑफलाइन मोड में वहां पर आपको एक ओएमआर शीट मिलती है जहां पर आपको अपने जो आंसर है वो इंसर्कल करने होते हैं, वो वाला सिस्टम यहाँ पर नहीं है। आपका जो एग्जामिनेशन है वो एक सॉफ्टवेयर बेस्ड तरीके से लिया जाएगा, ऑनलाइन Mode Of Examination होगा, ठीक है। तो आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि आप लोग अपनी तैयारी इस हिसाब से करें कि जैसे ही आप एक सब्जेक्ट को फिनिश करते हैं तो आप मॉक जो दे रहे हैं या फिर जो टेस्ट आप दे रहे हैं वो आप ऑनलाइन मोड में दीजिए, ठीक है। क्योंकि जनरली जो हमें प्रैक्टिस रहती है वो ऑफलाइन मोड की ज़्यादा रहती है। We are not that much comfortable with the online mode. तो अगर आप एग्जामिनेशन में जाके सीधा परफॉर्म करने की सोच रहे हैं ऑनलाइन मोड पे तो थोड़ा डिफिकल्टी आ सकती है। तो पहले एक बार अपने मॉक टेस्ट वगैरह में प्रिपेयर कर लें ऑनलाइन टेस्ट देने की, ठीक है, प्रिपरेशन कर लें, क्योंकि वो काफ़ी जरूरी होगी आपको रियल टाइम एनवायरनमेंट में हेल्प करने के लिए, ठीक है। अगर हम बात करें Tier 2 लेवल की, तो जो Tier 2 level of examination है ये आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन है, ये आपका पेन पेपर एग्जामिनेशन है। It is basically a descriptive examination, जहां पर आपको एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, यहां पर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसका आंसर आपको लिखना होगा इन गिवन वर्ड्स। तो यहां पर जो एग्जामिनेशन का मोड है वो आपका ऑफलाइन मोड है, पेन पेपर मोड आपका यहां पर होगा, ठीक है।
तो आपको ध्यान रखना है कि जो tier 1 level of examination है वो आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन है, एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। और जो Tier 2 लेवल है ये आपका डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन है और ये ऑफलाइन मोड में कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ये दोनों ही इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए काफी जरूरी है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि जैसे कॉमन सब्जेक्ट जो हैं आपके Tier 1 एंड Tier 2 के, जिसको आप आजकल पढ़ रहे होंगे, history, polity and history, polity and geography, इनके बारे में आप जो भी टॉपिक्स पढ़ रहे हैं उनके बारे में आप 100 वर्ड या 150 वर्ड्स की समरी लिखना शुरू कर दीजिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी बच्चे ने आज रिवोल्ट ऑफ 1857 पढ़ा है तो उसके बारे में 150 वर्ड की समरी उसे अपनी लैंग्वेज में लिखनी चाहिए with on pen and paper, ताकि वो उसके बारे में एक अंदाजा लगा सके, रिवाइज कर सके और उसके साथ उसको हेल्प क्या मिलेगी कि इससे उसकी राइटिंग प्रैक्टिस भी डेवलप हो जाएगी। ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि जो भी टॉपिक आप प्रिपेयर करें, फॉर एग्जाम्पल पॉलिटी में अगर आप ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंट पढ़ रहे हैं तो उसके बारे में 100 से 150 वर्ड आपको लिखने चाहिए ताकि आपकी प्रैक्टिस बनी रहे। ठीक है, तो this is all from my side. I would like to thank you all and my best wishes are with you for your examination. अगर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो feel free to contact us at 8146207241. You can also drop a mail us at hello at the rate edutap dot co dot in. Thank you very much friends. Jai Hind, Jai Bharat.